हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके पास भी है कोई सा भी फ़ोन और यहाँ पे आपको अपने Back Button Ko Side में करना है, यानी कि आप चाहते होंगे कि यहाँ से आपका बैक हो, इस, इस साइड करने से आपका जो फ़ोन है वो बैक हो, ये बटन हट जाए, तो मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी सेटिंग किसी भी फ़ोन में कैसे करी जाती है। तरीका सिंपल है। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है, तो मोबाइल की सेटिंग में जाइए। यहाँ पे आपको ढूंढना है नेविगेशन गेस्चर या नेविगेशन, पर यहाँ पे अगर आपको नहीं मिलता है, अगर यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं ऊपर की तरफ, यहाँ पे वरना एडिशनल सेटिंग मिलेगा आपको, इस पे टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा फुल स्क्रीन डिस्प्ले, इस पे टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा नेविगेशन गेस्चर या आपको मिलेगा फुल स्क्रीन डिस्प्ले। दोनों में से आप कुछ भी यहाँ पे सर्च करेंगे, ऊपर डब्बे में आपको वही पेज मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप सर्च करें फुल स्क्रीन, तो शायद आपको वाला पेज यहाँ पे मिल जाएगा। इस पे टच करने से आप देख सकते हैं। वरना आप यहाँ पे सर्च करें navigation bar, navigation gesture, N A V I G, navigation gesture आप सर्च करेंगे, यहाँ पे आपको शायद मिल जाएगा। तो दोनों में से आप कुछ सर्च करके आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है उसको, इसमें जाइए और यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन फुल स्क्रीन डिस्प्ले, इस पे टच करें और यहाँ पे अगर आपको इसे हटाना है तो फुल स्क्रीन गेस्चर पे टच कर दीजिए। Back Button Side में आ जाएंगे, not now पे क्लिक करें और बटन हट के साइड में आ जाएंगे। आप देख सकते हैं साइड से बैक हो रहा है वो। पर ओप्पो फ़ोन में कैसे करना मैं बता देता हूँ जल्दी से। यहाँ पे अपना फ़ोन खोलिए, सेटिंग में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा स्मार्ट एंड कन्वीनियंट, इस पर टच करें, नेविगेशन की इस पर टच करें और इसे नीचे वाले पे टच करें और आपकी सेटिंग कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे आप कहीं जाइए और यहाँ पे आपका इस साइड से बैक होगा इसके अंदर। यहाँ पे इस नहीं, ऐसा नहीं होता है, इस फ़ोन में होता है बस एम आई में। ओप्पो के फ़ोन में यहाँ से होता है नीचे करने से, और यहाँ से होम बटन और यहाँ से रीसेंट। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करें।